नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे राजस्थान कला संस्कृति का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक rajasthan ki lok deviyan। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोस्तों, और 50 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो राजस्थान की अलग-अलग भर्तियों के अंदर अलग-अलग बार पूछे गए हैं वो आपके सामने रखने का मैं प्रयास करूंगा। तो एक बार सभी साथी इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। आप सभी का मैं स्वागत करता हूं YouTube channel Kuchaman Online Classes पर। दोस्तों अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। चलते हैं दोस्तों क्वेश्चनों की ओर। पहला क्वेश्चन है, सही मिलान कीजिए। सही मिलान करना है आपको। यहां पे दी गई है दोस्तों माताओं के नाम, जो हमारे lok deviya उनके नाम, जैसे सचियाई माता, लटियाल माता, आई माता और नागणेची माता। और यहां पर दिया गया है उनका मंदिर, तो या वो उनका मंदिर कहां पर है, यह आपको सही मिलान करके क्या करना है, बताना है। तो देखते हैं दोस्तों किनका मंदिर कहां पर है। सचियाई माता, सचियाई माता का मंदिर है ओसिया में दोस्तों। लटियाल माता का मंदिर है फलोदी में। आई माता का मंदिर है बिलाड़ा में। और नागणेची माता का मंदिर कहां है, नागाणा में। आपका ऑप्शन बी यहां पे क्या हो गया है दोस्तों, सही हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। किस लोक देवी को कर्नल किन्याणी के नाम से भी जाना जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, कौन सी लोक देवी है जिसको कर्नल किन्याणी के नाम से भी जाना जाता है? करणी माता को। ऑप्शन से आपका क्या रहेगा, सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 3, किस देवी को स्थानीय लोग दादी जी के नाम से पुकारते हैं? किस देवी को स्थानीय लोग है जो दादी जी के नाम से पुकारते हैं? सती माता को। ऑप्शन बी आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा मेला वर्ष में 2 बार आयोजित किया जाता है? तो वर्ष में 2 बार जिसका मेला लगता है वो है जीन माता। ऑप्शन द आपका क्या रहेगा यहां पे, सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 5 है दोस्तों, राजस्थान की एकमात्र देवी जो बिना पति के सती हुई, कौन सी देवी है जो बिना पति के सती हुई थी? गेवर माता। ऑप्शन से सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, जैसलमेर के भाटी राजपूत जिस देवी की पूजा नहीं करते वह है? भाटी राजपूत किस देवी की पूजा नहीं करते हैं? पहले बता देता हूं, तन्नोट माता, हिंगलाज माता और करणी माता, इन तीनों की है जो जैसलमेर के भाटी राजपूत है वो पूजा करते हैं, लेकिन आवड़ माता की वो पूजा नहीं करते हैं। ऑप्शन ए आपका क्या रहेगा, सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 7 है दोस्तों, राजस्थान की एकमात्र देवी जहां लकवाग्रस्त रोगों का इलाज होता है।
कहां होता है? असावरी माता। असावरी माता के वहां पर लकवाग्रस्त लोगों का इलाज किया जाता है। किस देवी को काबा वाली देवी भी कहा जाता है? किस देवी को काबा वाली देवी कहा जाता है? करणी माता को। सही ऑप्शन आपका क्या रहेगा यहाँ पे? सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नौ दोस्तों, जयपुर के कछवाहा वंश की आराध्य देवी है। जयपुर के जो कछवाहा वंश है उसकी आराध्य देवी कौन सी है? सिल्ला देवी। ऑप्शन बी आपका क्या रहेगा? सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोक देवी आई माता के बचपन का नाम था। आई माता के बचपन का नाम क्या था? जीजी बाई। ऑप्शन बी आपका क्या रहेगा? सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, आशापुरा देवी किस वंश की कुल देवी है? जो आशापुरा देवी है वो किस किस वंश की कुल देवी है दोस्तों? तो किस वंश की कुल देवी है? सोनगरा चौहान। ऑप्शन एक, ऑप्शन ए है जो आपका क्या रहेगा? सही रहेगा। सुगन चिड़ी को अवतार माना जाता है। सुगन चिड़ी को स्वांगिया माता का अवतार माना जाता है दोस्तों। किसका माना जाता है? स्वांगिया माता का। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह है दोस्तों, सुंदा पर्वत पर किस देवी का मंदिर है? जो सुंदा पर्वत है उसके ऊपर किस देवी का मंदिर है? चामुंडा माता का। ऑप्शन बी आपका क्या रहेगा यहाँ पे? सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देवी को गजरा वाली देवी भी कहा जाता है? किस देवी को गजरा वाली देवी कहा जाता है? जीर्ण माता को। ऑप्शन से आपका क्या रहेगा यहाँ पे? सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है दोस्तों, शीतला अष्टमी को गधों का मेला आयोजित होता है कहां पर? चाकसू जयपुर में। और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों ये, शीतला अष्टमी है उस दिन गधों का मेला चाकसू जयपुर के अंदर लगता है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान लोक साहित्य में किस देवी देवता का गीत सबसे लंबा है? किस देवी देवता का गीत सबसे लंबा है? जीण माता का। जीण माता का गीत है जो राजस्थान साहित्य है इसके अंदर सबसे लंबा, लोक देवियों की बात करें या लोक देवताओं की बात करें, सबसे लंबा गीत जीण माता का गीत है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रह है दोस्तों, सत्रह नंबर का क्वेश्चन है, किस देवी को तनोट राय व रुमाल वाली देवी भी कहा जाता है? तनोट राय व रुमाल वाली देवी, तो तनोट राय माता को या तनोट माता को कहा जाता है। शाकंभरी माता के मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? शाकंभरी माता, शाकंभरी माता का जो मंदिर है उसका निर्माण किसने करवाया था? वासुदेव चौहान ने करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है दोस्तों, मराठा शासक छत्रपति शिवाजी की आराध्य देवी थी।
छत्रपति शिवाजी की, शिवाजी है, उनकी जो आराध्य देवी थी वो थी तुलजा भवानी, मंदिर चित्तौड़ में है दोस्तों। ऑप्शन है सही रहेगा आपका। 20 नंबर क्वेश्चन है, खंडेलवाल समाज की कुलदेवी है। तो खंडा, खंडेलवाल जो समाज है उसकी कुलदेवी है सकराई माता। ऑप्शन बी आपका क्या रहेगा? सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 21 है दोस्तों, राजस्थान में किस देवी का मंदिर सबसे ऊंचा है? किस देवी का मंदिर है जो सबसे ऊंचा है? अर्बुदा माता का। ऑप्शन द आपका क्या रहेगा? सही रहेगा। शारदा देवी सरस्वती माता का मंदिर स्थित है। शारदा देवी या सरस्वती माता का मंदिर पिलानी झुंझुनू में स्थित है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर तेईस है, पुष्करणा ब्राह्मणों की कुलदेवी है। कौन सी माता? उंटाला माता। ऑप्शन से आपका क्या रहेगा यहाँ पे? सही रहेगा दोस्तों। कौन सी माता है? उंटाला माता। कौन सी देवी अक्सर अग्नि से स्नान करती थी? कौन सी देवी थी जो अक्सर है वो अग्नि से क्या करती थी? स्नान करती थी? इढ़ाना माता। ऑप्शन बी आपका क्या रहेगा यहाँ पे? सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, 25 नंबर क्वेश्चन है, मेवाड़ के सिसोदिया वंश की कुल देवी है। मेवाड़ का जो सिसोदिया वंश है उनकी कुलदेवी बाण माता है दोस्तों। ऑप्शन बी आपका क्या रहेगा? सही रहेगा। कुशाला माता का प्रसिद्ध मंदिर स्थित है या कुशाल माता का प्रसिद्ध मंदिर है वो कहाँ स्थित है? कहाँ स्थित है? बदनौर भीलवाड़ा में। ऑप्शन द आपका क्या रहेगा? सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 27 नंबर है, ओसवाल समाज किस देवी की कुलदेवी के रूप में पूजा करता है? ओसवाल समाज की कुलदेवी कौन सी माता है? कौन सी है? सचियाय माता। ऑप्शन द आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देवी को मधुमक्खियों की देवी भी कहा जाता है? तो किस देवी को कहा जाता है? जीण माता को। जीण माता को मधुमक्खियों की देवी भी कहा जाता है। नेक्स्ट है 29 नंबर क्वेश्चन दोस्तों, किस देवी को हिंगलाज माता का स्वरूप माना जाता है? तो हिंगलाज माता का स्वरूप माना जाता है आवड़ माता को। ऑप्शन बी आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 30 है दोस्तों, सुगाली माता की मूर्ति वर्तमान में कहां रखी हुई है? सुगाली माता की जो मूर्ति है वो वर्तमान के अंदर पाली म्यूजियम के अंदर रखी गई है। ऑप्शन है आपका क्या रहेगा? सही रहेगा। चौहान वंश की कुलदेवी है, तो चौहान वंश की कुलदेवी है शाकंभरी माता। ऑप्शन है आपका यहाँ पे क्या रहेगा? सही रहेगा। चलते हैं 32 नंबर क्वेश्चन की ओर।
खंडित देवी की प्रतिमा जिसकी पूजा की जाती है, खंडित है जो मूर्ति है या देवी की जो मूर्ति है, प्रतिमा है, वो क्या है? खंडित है, लेकिन उसकी पूजा की जाती है, तो कौन सी देवी है वो आपकी? शीतला माता। ऑप्शन है क्या रहेगा यहाँ पे? सही रहेगा। चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर तैंतीस की ओर। किस देवी को दस सिर चौपन हाथ वाली देवी कहा जाता है? दस सिर चौपन हाथ वाली सुगाली माता। ऑप्शन बी आपका क्या रहेगा यहाँ पे? सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है चौंतीस नंबर, सेढल माता व बच्चों की श्रृंगसिका किस देवी को कहा जाता है? सेढल माता या बच्चों की श्रृंगसिका किस देवी को कहा जाता है? शीतला माता। ऑप्शन बी आपका सही रहेगा। किस देवी के मंदिर में वर्षों से दीपक की ज्योति से केसर टपकती है? तो किस देवी का मंदिर है जिसमें वर्षों से जो दीपक है उसकी ज्योत से क्या टपकती है? केसर टपकती है। आई माता के मंदिर से। ऑप्शन से आपका क्या रहेगा यहाँ पे? सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, कुशाल माता को किस देवी का अवतार माना जाता है? तो कुशाल माता को किस देवी का अवतार माना जाता है? चामुंडा माता का। ऑप्शन ब आपका क्या रहेगा? सही रहेगा। किस देवी को सांप्रदायिक सद्भाव की देवी भी कहा जाता है? किस देवी को सांप्रदायिक सद्भाव की देवी कहा जाता है? सचियाई माता को। ऑप्शन ए आपका क्या रहेगा? सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन अड़तीस नंबर, राजेश्वरी माता का मंदिर किस दुर्ग में स्थित है? राजेश्वरी माता का जो मंदिर है वो भरतपुर दुर्ग के अंदर स्थित है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध पीपलाद माता का मंदिर कहां स्थित है? प्रसिद्ध है पीपलाद माता का मंदिर वो कहां स्थित है? उनवास राजसमंद में। ऑप्शन बी आपका क्या रहेगा? सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चालीस, किस देवी ने अकाल के समय कंदमूल व फल प्रदान किए थे? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। कौन सी देवी थी जिसने अकाल के समय कंदमूल व फल प्रदान किए थे? कौन सी देवी थी? सकराय माता थी। ऑप्शन द आपका क्या रहेगा? सही रहेगा। शिला देवी का मंदिर किस दुर्ग में स्थित है? शिला देवी का जो मंदिर है दोस्तों वो आमेर दुर्ग जयपुर के अंदर स्थित है। ऑप्शन से आपका क्या रहेगा? सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बयालीस है, पांचला जाति किस देवी को कुलदेवी के रूप में पूजते हैं? पांचला, पांचाल है, सॉरी पांचला नहीं है, पांचाल जो जाति है वो किस देवी को कुलदेवी के रूप में पूजते हैं? तो किस देवी को पूजते हैं? त्रिपुरा सुंदरी को। ऑप्शन से आपका क्या रहेगा? सही रहेगा। केवाई माता किणसरिया नागौर मंदिर का निर्माण किसने करवाया था?
केवाई माता के मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? चच ने। ऑप्शन द आपका क्या रहेगा यहाँ पे? सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर चौवालीस की ओर। तुलजा भवानी चित्तौड़गढ़, जो तुलजा भवानी है चित्तौड़गढ़ के मंदिर है, इस मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो इस मंदिर का निर्माण बनवीर ने करवाया था। ऑप्शन से आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 45 नंबर की ओर चलते हैं। किस देवी के आशीर्वाद से मेवाड़ के शासक राज सिंह ने राजसमंद झील का निर्माण करवाया? किस देवी ने आशीर्वाद दिया था मेवाड़ के शासक राज सिंह को, जिसके फलस्वरूप उन्होंने राजसमंद झील का निर्माण करवाया था? तो गेवर माता के आशीर्वाद से। ऑप्शन द आपका सही रहेगा। निम्नलिखित में से असुमेलित है, इनमें से असुमेलित को आपको क्या करना है? छांटना है। तो देखते हैं, छींच माता बांसवाड़ा सही है, छींक माता जयपुर, ये छींच माता और छींक माता दो है दोस्तों, जयपुर सही है। जोगणिया माता राजसमंद गलत है और सुराणा देवी नागौर। तो आपका यहाँ पे सही ऑप्शन हो जाएगा, सही उत्तर होगा वो होगा ऑप्शन स वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। कौन सी देवी नाई समाज की कुल देवी है? नाई समाज की कुल देवी कौन सी है? नारायणी माता। नारायणी बाई नहीं दोस्तों, नारायणी माता है। किस देवी को भीलों की कुलदेवी कहा जाता है? तो भीलों की कुलदेवी कहा जाता है आमजा माता को। ऑप्शन बी आपका क्या रहेगा? सही रहेगा। चलते हैं उनपचास नंबर क्वेश्चन की ओर। बीकानेर रियासत की कुलदेवी है, तो बीकानेर रियासत की कुलदेवी करणी माता। किस देवी को अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की देवी कहा जाता है? तो किस देवी को कहा जाता है दोस्तों? सुगाली माता को। ऑप्शन द आपका क्या रहेगा? सही रहेगा। तो दोस्तों ये थे राजस्थान की लोक देवियों के इंपॉर्टेंट 50 क्वेश्चन। एक बार कमेंट करके बताएं कैसे लगे और आपके कितने क्वेश्चन है जो इनमें से सही हुए। दोस्तों अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सभी मित्र चैनल को सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक आप अपने मित्रों के पास इस वीडियो को और इस चैनल, चैनल है इसकी लिंक को शेयर करें और वीडियो को लाइक जरूर करें।